लोकसभा चुनाव का दौर शुरू होने वाला है। ऐसे में विकास के मुद्दे को लेकर लोगों की अलग अलग राय है। आज हम बात करेंगे मथुरा के विकास पर मथुरा के युवाओं की सोच क्या है, मथुरा के विकास को लेकर उनका क्या विजन है, मथुरा की राजनीति को लेकर वह क्या सोचते हैं, वर्तमान सांसद के कार्यों से वह कितने खुश हैं। आइए बात करते हैं मथुरा के युवा समाज सेवी उद्योगपति रितेश से। मथुरा के विकास को लेकर उनकी किस तरह की सोच है और भाजपा सरकार के कार्यकाल को लेकर क्या कहते हैं।
लोकसभा चुनाव 2024 अब कभी भी बिगुल बज सकता है, आचार संहिता लग सकती है, पूरी तैयारियाँ चल रही हैं। इसे लेकर हम अलग अलग वर्ग से जुड़े हुए लोगों से चाहते हैं कि वो कैसी सरकार चाहते हैं, कैसा जनप्रतिनिधि होना चाहिए। और आज हम बात करेंगे मथुरा की। मथुरा लोकसभा सीट पर वर्तमान में सांसद हैं हेमा मालिनी जी और तीसरी बार भी वो चुनाव लड़ने जा रही हैं। इसे लेकर हम मथुरा के यूथ, उद्योगपति और समाज सेवियों से बात करें कि आखिर उनका विजन क्या है। आज हम बात करेंगे मथुरा के युवा उद्योगपति और समाज सेवी शिक्षाविद रितेश जी से कि आखिर राजनीति में उनका इंटरेस्ट क्या है और डेवलपमेंट को लेकर उनका विजन क्या है। रितेश जी हमारे साथ बातचीत में बहुत बहुत स्वागत। चुनाव नज़दीक है, आप मथुरा के एक यंग समाज सेवी हैं और उद्योगपति हैं। क्या है मथुरा को लेकर आपका विजन? सांसद हेमा मालिनी तीसरी बार चुनाव लड़ने जा रही हैं।
धन्यवाद गोविंद जी, आज हमारी आपकी बातचीत का दौर चलेगा और पुनः तीसरी बार हेमा जी को कुशल नेतृत्व में मोदी जी के तीसरी बार सांसद का लड़ने का मौका मिल रहा है और 110 परसेंट वो बहुत भारी बहुमत से यहाँ से विजयी होंगी, पुनः एक बार फिर सांसद बनेंगी। और जो पिछले उनके 10 वर्ष का डेवलपमेंट चार्ट अगर अपन देखते हैं तो बहुत ही टॉप का डेवलपमेंट उन्होंने मथुरा को करके दिया है।
सवाल ये था कि तीसरी बार भाजपा ने फिर उन पर दाव लगाया है। चर्चाएँ ये थी कि कोई नया प्रत्याशी भाजपा उतार सकती है या कोई नया व्यक्ति पर दाव लगा सकती है, लेकिन ऐसा नहीं किया। क्या लगता है कि हेमा जी से जितनी उम्मीद मथुरा के डेवलपमेंट को लेकर की जा सकती है वो कर पाएंगी?
देखिए, हेमा जी बहुत ही कुशल आर्टिस्ट तो हैं ही, साथ ही साथ वो बहुत ही कुशल राजनेता हैं। अब उन्होंने पहले भी बहुत अच्छा डेवलपमेंट मथुरा को करके दिया है, बहुत अच्छा टूरिज्म को मथुरा को अट्रैक्ट कर पाई हैं, तो आगे भी एक हज़ार एक परसेंट मथुरा में बहुत अच्छा डेवलपमेंट होने वाला है, बहुत अच्छा इंडस्ट्रीज़ डेवलप होने वाली हैं, इंडस्ट्रीज़ आ रही हैं, टूरिज्म को बहुत बढ़ावा मिलेगा।
सवा, सवाल यह है कि धार्मिक नगरी है, स्मार्ट सिटी की कल्पना मथुरा vrindavan की की जाती है, लेकिन अभी उस लेवल पर नहीं है क्योंकि एनसीआर के नज़दीक है। तो जो डेवलपमेंट, जो औद्योगिक बेल्ट डेवलप होनी चाहिए थी वो नहीं है। क्या उम्मीद आप करते हैं सरकार से कि आप भाजपा के फॉलोअर हैं, संगठन को भी आप मानते हैं।
देखिए साहब, अगर आप देखेंगे पहले का और आगे का, तो अगर दोनों चीज़ों को मिक्स कर लें तो बहुत कुशल काम किया गया है। जैसे कि आज आप कोसी में देखेंगे, बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया गवर्नमेंट लेके आई है, तो उससे डेफिनेटली कि एनसीआर से जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो यहाँ की ओर शिफ्ट हो रही हैं। आप देखें यहाँ लेज आ चुका है, बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ मतलब यहाँ की तरफ मुख अपना कर चुकी हैं। तो डेफिनेटली कि इंडस्ट्रीज़ तो यहाँ पे मथुरा में आनी है और बहुत डेवलपमेंट अपना मथुरा का करके जाएंगी। और बात रहती है अगर स्मार्ट सिटी की,
क्योंकि क्योंकि आप यूथ हैं और आपका विज़न भी आप एक अलग तरीके का होना चाहिए। मथुरा को लेकर विज़न क्या है कि अभी जितना है उतना डेवलपमेंट नहीं है, आगे और क्या होना चाहिए, किस तरह की तस्वीर मथुरा की दिखनी चाहिए?
मथुराओं में अब युवाओं को बाहर निकल के आना चाहिए और जो युवाओं नौकरियों के लिए या कंपटीशन के लिए बैठे हुए हैं, देखिए कंपटीशन और नौकरियां डेफिनेटली हर जना चाहता है कि उसकी सरकारी नौकरी लग जाए, मगर जहां उसको सरकारी नौकरी नहीं मिलती है वहां भी उसको अपनी आस ना छोड़ के जो उसके अंदर अपनी क्षमता है उस हिसाब से उसको काम अपने चालू कर देना चाहिए। आज आप स्टार्टअप सुनते हैं, हम लोग सुनते हैं कि कितने स्टार्टअप्स खुल रहे हैं, कितने सक्सेसफुल हो रहे हैं, तो ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है आज के युवाओं के लिए कि युवा पीढ़ी अपना स्टार्टअप चालू करे, कुछ स्किल्ड हैं वो अपना उस तरीके से प्रोफेशन में जाएँ। और जैसे कि अब इंडस्ट्रीज़ आ रही हैं तो डेफिनेटली नौकरियाँ तो बढ़नी है मथुरा में।
बिल्कुल, आप युवाओं के लिए एज ए मोटिवेशनल स्पीकर के रूप में आप बात करते हैं कि युवाओं को कैसे काम करना चाहिए, जो कि बात हम नौकरी करें तो उस लेवल पर इतनी नौकरी सरकारी नहीं मिल रही है। आखिर युवा किस दिशा में जा रहा है और जाना चाहिए?
देखिए साहब, मैं तो शुरू से एक बात को मानता आया हूँ, मैं मेरे तीन पीढ़ियों से हम लोग व्यापारी करते आ रहे हैं और हम व्यापारी हैं, तो हम ये जानते हैं कि सरकारी नौकरी के पीछे ना पड़ के अगर एक व्यापार छोटा सा एक उद्योग चालू करा जाए तो एक नौकरी तो हम कम से कम सरकारी छोड़ते ही छोड़ते हैं और बल्कि दस नौकरियां और हम क्रिएट कर देते हैं। तो युवाओं में उस अगर उस तरीके की सोच डेवलप हो जाती है मथुरा में तो आप डेफिनेटली ये मानिएगा नौकरी की सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी।
हम्म।
और उसके लिए आप देख रहे हैं कि टूरिज्म इंडस्ट्री हमारी कितनी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है।
बिल्कुल, मथुरा में मतलब एक मथुरा अगर देखा जाए तो टूरिज्म हब बन सकता है।
हाँ।
उस दृष्टि से जो काम होना चाहिए था वो अभी नहीं हो पाया है। vrindavan कॉरिडोर की बात थी लेकिन वो भी नहीं बन पाया है। लेकिन सबसे बड़े जो यहाँ पर अवसर हैं वो टूरिज्म में है। तो टूरिज्म में आप मानते हैं कि यहाँ एक बहुत बड़े अवसर बन सकते हैं?
आप सर अवसर में देखिए चौरासी कोस की परिक्रमा के जो रिंग रोड बना रहे हैं उससे बहुत क्रिएट होंगे अवसर, उसमें उससे टूरिस्ट बहुत बढ़ेगा। और जो बिहारी जी के कॉरिडोर की बात है वो तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट आज नहीं तो कल मोदी जी और योगी जी के नेतृत्व में हमारी हेमा जी करा के रहेंगी। सौ परसेंट वो कॉरिडोर बनना ही बनना है और सर्वोच्च न्यायालय उसमें लगे हुए हैं, तो उनके डिसीजन का इंतजार चल रहा है। बस जिस दिन डिसीजन आ जाएगा, अब आप देखिएगा टूरिज्म उस पर जब बढ़ेगा तो कितनी होटल्स की रिक्वायरमेंट आएगी, कितने फ़ूड बिजनेस की रिक्वायरमेंट आएगी, कितने टैक्सी की रिक्वायरमेंट होंगी, इन सब चीज़ों से मथुरा डेवलप ही होगा। एक स्मार्ट सिटी की तरह से हम आगे पाँच साल में मथुरा को देख पाएंगे।
लेकिन क्या मानते हैं कि मथुरा में पिछली सरकारों में जितना काम होना चाहिए था उतना काम नहीं हुआ? आज भी मथुरा जिस प्राचीन नगरी है और जिस तरीके से एनसीआर के नज़दीक है, दो बार से सांसद हैं हेमा मालिनी जी, लेकिन उस लेवल पर अगर तस्वीर सामने जो आनी चाहिए थी वो नहीं दिखती है।
नहीं सर, देखिए मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ। पिछले दस सालों में काफ़ी डेवलपमेंट हुआ है और धरातल पे किसी डेवलपमेंट को देखने के लिए एक जो समय सीमा रिक्वायर्ड है वो चाहिए। अब आप देखिए चौरासी कोस में जो रिंग रोड पास हुआ है वो एक दिन में नहीं बनाया जा सकता, तो उसमें जो समय लगेगा वो लगेगा। मगर हाँ, मैं इस बात के अपने सरकार की तरफ से वादा दे सकता हूँ कि मथुरा आगे पाँच सालों में बहुत ज़्यादा डेवलप्ड दिखेगा। और आप देख रहे हैं आज भी टूरिज्म मथुरा में कम नहीं है, तो कहीं ना कहीं इसमें डेवलपमेंट की छवि तो दिखाई देती है।
लेकिन टूरिज्म कम नहीं, लेकिन उस लेवल की व्यवस्थाएं अभी मथुरा में भी नहीं है।
हाँ, ये बात
अगर मानते हैं आप उस लेवल के hotel इंडस्ट्रीज़ वहाँ पर नहीं है, प्रॉपर पार्किंग पार्क डेवलपमेंट ऐसे नहीं है कि जहाँ एक पिकनिक प्लेसेस जहाँ हो, तो क्या मानते हैं कि इन सब चीज़ों की ज़रूरत अभी मथुरा में है?
हाँ, डेफिनेटली मैं ये मानता हूँ कि अभी बहुत कुछ रिक्वायर्ड है जो अब आएगा। बहुत कुछ रिक्वायर्ड है जिसमें हम चाहते हैं कि सभी लोग सहयोग करें, सरकार भी सहयोग करे और मथुरा के ब्रजवासियाँ भी सब सपोर्ट करें, तो टूरिज्म को हम और ज़्यादा अट्रैक्ट कर पाएंगे।
आप यूथ हैं, बिजनेस माइंडेड हैं आप, मतलब किस तरह का विज़न होना चाहिए? आपका विज़न है कि मथुरा में सरकार के साथ साथ में इस तरह के अवसर होने चाहिए और युवाओं को या स्व स्वरोजगार की तरफ भी लोगों को बढ़ना चाहिए? क्योंकि यहाँ पर कई, तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि कई ऐसे ऐसे प्रोडक्ट हैं जैसे कि लेकिन साड़ी का कारोबार बहुत अच्छा है, ग्लैट का कारोबार बहुत अच्छा है, पोशाकों का कारोबार बहुत इंटरनेशनल लेवल का है, तो क्या मानते हैं कि इस तरह के कारोबार को और सरकार को बढ़ावा देना चाहिए?
हाँ, डेफिनेटली। अब देखिए पोशाक के लिए सरकार ने काफ़ी सब्सिडीज़ दी और काफ़ी पोशाक का कारोबार जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। और आप गिलट का कारोबार देखेंगे, वाइट मेटल जिसे हम लोग कहते हैं, उसका कारोबार काफ़ी तरक्की पे है। तो ऐसा नहीं है कि कारोबार नहीं मिल सकता, बस जो फ़र्क है वो सोच का है। आदमी को अपनी सोच बदलनी होगी, आदमी को अपना थोड़ा सा कर्म जो है वो बढ़ाने पड़ेंगे। मेहनत से डेफिनेटली हम लोग अपने सिटी को, अपने डिस्ट्रिक्ट को बहुत आगे तक ले जा सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा बेटर बना सकते हैं, जिसके लिए सबसे मेन नींव जो होती है वो इंडस्ट्री होती है। तो सबसे पहले मेरा आग्रह अपने हमारे युवाओं से ये है कि अपनी सोच में परिवर्तन लाएं और कुछ स्टार्टअप्स में, कुछ लघु उद्योगों में अपनी एंट्री रखें।
बिल्कुल, ये आपने युवाओं के लिए भी कहा है, लेकिन क्योंकि अब चुनावी मूड भी चल रहा है, चुनाव संबंधित क्या मानते हैं कि मथुरा को जो सांसद मिलना चाहिए वो मिल पा रहा है?
हंड्रेड परसेंट मेरा मानना है कि मथुरा को जो सांसद चाहिए तो वो हंड्रेड परसेंट मिल पा रहा है और बाकी आप देख रहे हैं मोदी जी के नेतृत्व में जब तीसरी बार हेमा जी को टिकट मिली है और हेमा जी तीसरी बार लड़ रही हैं तो डेफिनेटली उन्होंने ऊपर लेवल पे कुछ ना कुछ बढ़िया देख के ही करा काम किए होंगे। हमें उन पर विश्वास रखना चाहिए।
लेकिन कई चीज़ें हैं कि यहाँ पर कई ज्वलंत मुद्दे हैं। यमुना प्रदूषण का एक बहुत बड़ा मुद्दा है। भाजपा जब चुनाव पहले जब आई थी तो ये था कि हम आएंगे यमुना को साफ़ कराएंगे, लेकिन आज भी यमुना की स्थिति जस की तस बनी हुई है। अगर हम यहाँ के टूरिस्ट की हम बात करें, टूरिज्म की बात कर रहे हैं, तो उस लेवल पर अब भी टूरिज्म फैसिलिटीज़ भी नहीं है।
उस बात के लिए मैं भी अनुरोध करूंगा सरकार से कि जो यमुना का एक मुद्दा हमारे मथुरा में पिछले बहुत वर्षों से चला चला आ रहा है, उस पर विशेष ध्यान दें और यमुना को थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दे के यमुना को क्लीन करा जाए। और साथ ही ब्रजवासियों से भी ये अपील करूंगा कि यमुना को साफ रखने में सहयोग करें ताकि
exam की समस्या बहुत बड़ी है, लेकिन आज तक प्रशासन और सरकार इस समस्या से निजात नहीं दे पाए, तो क्या मानते हैं कि इसमें लोगों की भागीदारी भी होनी चाहिए?
डेफिनेटली देखिए, आज आप कोई भी बात है, आज मैं एक स्कूल चलाता हूँ तो मैं ये देखता हूँ कि सिर्फ स्कूल बच्चे को नहीं पढ़ा सकता, उसमें अभिभावक के भी बहुत बड़ा रोल होता है अपने बच्चे को एक एजुकेटेड बनाने के लिए, लिटरेट बनाने के लिए। इसी तरह से एक सरकार अकेली कुछ नहीं कर सकती, सरकार के साथ जनता जनार्दन का होना बहुत अति आवश्यक है किसी भी प्रॉब्लम, किसी भी समस्या से निजात पाने के लिए। इसी तरीके से भले वो जाम की समस्या हो या यमुना प्रदूषण की समस्या हो, जब सरकार और जनता जनार्दन पैरेलली काम करेगी तो डेफिनेटली बहुत जल्दी हम इन चीज़ों से निजात पा पाएंगे।
रितेश जी, आप बहुत छोटी उम्र में और बहुत बड़े काम आप करते हैं, अच्छे व्यवसायी हैं मथुरा के, शिक्षाविद है, समाज सेवी भी हैं। अगर आपको राजनीति में अवसर मिलता है तो आप जाएंगे?
सर देखिए, मैं राजनीति में तो नहीं जाऊंगा, मगर हाँ डेफिनेटली मैं ये चाहता हूँ कि मैं सोशल एक्टिविटीज़ अपनी एक्स्ट्रा कर पाऊँ, कुछ सोशली लोगों को हेल्प कर पाऊँ, तो उसके लिए मैं डेफिनेटली हमेशा तैयार था, हमेशा तैयार हूँ और रहूँगा।
मथुरा के लोगों के लिए आप किस तरह के सहयोग से आपसे उम्मीद की जा सकती है?
जिस तरह क्या जैसा भी एजुकेशन से रिलेटेड सहयोग हो वो मेरे थ्रू आपको डेफिनेटली देखने को मिल सकता है। आप मेरे से अपेक्षा कर सकते हैं कि मैं एजुकेशन स्तर में सुधार लाने की कोशिश करता रहता हूँ, निरंतर प्रयास में रहता हूँ। और अब जैसे मैंने रियल एस्टेट का काम चालू किया है तो डेफिनेटली मथुरा के जो डेवलपमेंट की बात अगर हम करें तो मथुरा डेवलप होगा और उस तरीके से ही हम आगे मैं आपको सहयोग कर सकता हूँ। बाकी जिस तरीके से आपको मेरे सहयोग से अपेक्षा करते हैं, अगर मेरे बस की होगी तो मैं ज़रूर करूँगा।
धन्यवाद। आपने देखा कि हमारे साथ रहे युवा समाज सेवी और उद्योगपति रितेश।
जो बहुत छोटी उम्र में और एक बड़ी बड़ी सोच रखते हैं। उन्होंने कहा है कि चुनावी मूड है, हेमा मालिनी जी बहुत अच्छी मथुरा के लिए सांसद साबित हो रही हैं। तीसरी बार उन्होंने कहा है कि भारी बहुमतों से इस बार जीतेंगी। युवाओं के एज ए मोटिवेशनल स्पीकर के रूप में भी वो बात करते हैं कि यूथ को आगे आना चाहिए, अपनी सोच में परिवर्तन लाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि यूथ अगर सही रास्ते पर आएगा तो डेवलपमेंट भी बहुत होगा। युवाओं को स्टार्टअप शुरू करने चाहिए। मथुरा के विजन को लेकर कहा है कि जब मथुरा में उद्योग बेल्ट होगी, अपने स्टार्टअप होंगे, तो निश्चित ही मथुरा का विकास आगे बढ़ेगा और मथुरा एक डेवलप्ड और स्मार्ट सिटी के रूप में डेवलप हो पाएगा। न्यूज़ पर्सन दीपक गुप्ता के साथ गोविंद भारद्वाज।